Hello friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Edu Humsafar सफर सफलता के। और फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं सेट नंबर 10, जो कि यह सेट नंबर 10 जो है, जो बिहार पुलिस की जो वैकेंसी इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट की आई है, जिसका री एग्जाम जो है 7 अगस्त से होने वाला है, उसी के लिए KautilyaGsTeachingCenter जिसमें प्रदीप सर पढ़ाते हैं, उनके द्वारा 15 PracticeSet का एक बुक निकाला गया है। जो कि यह जो बुक जो है हूबहू जैसा 1 अक्टूबर को जो क्वेश्चन पूछा गया था वैसा ही दिया गया। इस वजह से यह सेट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसका 1 से 9 तक को हम कवर करा दिए। अगर अभी तक आप नहीं देखें तो उसके लिए हम अलग से अपने चैनल पर प्लेलिस्ट बना दिए हैं। आप मेरे चैनल पर चले जाइए और प्लेलिस्ट ओपन करके आप सभी PracticeSet को जरूर लगा लीजिए, क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन दिया गया है बहुत इंपॉर्टेंट दिया गया है, एग्जाम में हूबहू पूछने की संभावना होगा इससे। तो चलिए दोस्तों, यह जो वीडियो जो डेली आपको सुबह 8 बजे यूट्यूब चैनल पे मिलेगा, जिसका पीडीएफ जो 1 घंटा पहले टेलीग्राम या WhatsApp group में सुबह 7 बजे दे दिया जाता है, जो कि उसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर इस चैनल पर आप पहली बार हैं चैनल को Subscribe कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज शुरू करते हैं। आज का सेट जो है 10 नंबर जो है, जो कि यह सेट जो है केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती पटना के द्वारा आयोजित बिहार पुलिस सिपाही भर्ती के लिए यह पेपर सेट किया गया है, जो कि इसमें कुल प्रश्न जो है 100 दिया गया है, जो कि परीक्षा की अवधि जो होता है 2 घंटा का 120 मिनट का होता है, जो कि यह 100 क्वेश्चन जो दिया गया फुल सिलेबस पे तैयार किया गया, इस वजह से बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, जो कि आज का पहला क्वेश्चन जो दिया गया, जो कि दिया गया है कि पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को प्रस्तावित किया गया था। तो यह जो प्रस्तावित जो किया गया था वह ए जी टांसले ने किए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि यह कब किए थे, तो यह जो किए थे 1935 ईस्वी में किए थे। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि पारिस्थितिकी के जनक हैं। बताना आपको पारिस्थितिकी के जनक किसे माना जाता है। तो यह जो माना जाता है, देख लेते हैं, पहला देखा एर्नेस्ट हैकेल, जो कि यह एर्नेस्ट हैकेल को ही या इनके जनक माना जाता है, पारिस्थितिकी के जनक माना जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। क्योंकि पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम यह कब किए थे, तो यह जो किए थे अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में किए थे। आगे देखते हैं, तो यह Raja is dash honesty boy, तो यह जो हो जाएगा एन हो जाएगा, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, यह प्रतिप्रेरक कार्य होता है, तो प्रतिप्रेरक कार्य जो होता है यह यह हृदय स्पंदन को सामंजित करता है, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। जो कि यह प्रतिप्रेरक या इसी को गति प्रेरक या पेस मेकर इसी को कहा जाता है, जो कि एक ऐसा चिकित्सीय उपकरण है जिसके माध्यम से हृदय गति को कम हो जाने पर इसे सामान्य अवस्था में लाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि dash is different from the other, तो इसका जो सही जो हो जाएगा या each student is different from the other हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा।
आगे देखते हैं, दिया है गोल कृमि निमोटोड जो होता है, जो होने वाला रोग कौन सा होता है। तो गोल कृमि से होने वाला रोग जो देख लेते हैं, पहला देगा फाइलेरिया दिया गया तथा अगला देगा फ्लोरोसिस दिया गया तथा अगला दे इंसोफ्लाइटिस दिया गया है तथा अगला दे कुष्ठ दिया गया। तो इसमें जो हो जाएगा फ्लोराइल फाइलेरिया जो होता है वह गोल कृमि से होने वाला रोग है, इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। क्योंकि यही क्वेश्चन पूछेगा कि यह फाइलेरिया रोग जो होता है इसके उत्तरदायी कौन से होते हैं, तो उसके उत्तरदायी जो होते हैं यह बुचेरिया ब्रेनकाफ्टी होते हैं। वही यहाँ देख कुष्ठ रोग, जो कि कुष्ठ रोग जो होता है इसके उत्तरदायी जीवाणु कौन सा है, तो यह माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री होता है। आगे देखते हैं जो कहते हैं जीवमंडल आरक्षित परिरक्षक क्षेत्र है, तो यह जीवमंडल आरक्षित परिरक्षण क्षेत्र जो होता है यह जो है अनुवांशिक विभिन्नता के लिए, इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है, मतलब इसमें कौन सा गलत दिया गया। जो कि पहला है विकास का सिद्धांत चार्ल्स डार्विन द्वारा प्रतिपादित किया गया था, जो कि सही है। तथा अगला है किसी परमाणु के नाभिक का टूटना संलयन कहलाता है, जो कि यह जो दिया गया गलत दिया गया है, जो कि किसी भी नाभिक का टूटना विखंडन कहलाता है, इसका इस वजह से गलत दिया गया, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया dash green tree is there, तो इसका जो सही जो आंसर हो जाएगा this green tree is theirs हो जाएगा, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं दिया है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, मतलब इसमें कौन सा गलत है। तो देख लेते हैं पहला जो दिया है मोनोमीटर, जो कि यह दाब के लिए है, जो कि सही है। अगला है कार्बोरेटर, जो कि आंतरिक दहन के लिए है, जो कि यह भी सही दिया गया है। तथा अगला दिया है कार्डियोग्राफ, जो कि यह हृदय गति के लिए, जो कि यह भी सही दिया गया है। जो कि अगला देख लेते हैं दिया गया है सिस्मोमीटर, जो कि यह जो दिया गया है पृष्ठ तल के वक्रता, जो कि यह जो दिया गया है गलत दिया गया है। जो कि यह सिस्मोमीटर जो होता है वह भूकंप मापी होता है, जिसकी सहायता से भूकंप की तीव्रता का पाठन किया जाता है, तो इसमें गलत हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कहते हैं थाइमिन है, बताना आपको कि थाइमिन क्या होता है। तो थाइमिन जो होता है वो विटामिन बी वन का रासायनिक नाम हो जाता है, जिसके कारण कौन सा रोग होता है, तो विटामिन बी वन के कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है, इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि यहाँ दिया है विटामिन बी टू, जो कि विटामिन बी टू का रासायनिक नाम जो होता है राइबोफ्लोविन होता है, जिसके कमी से ओठ फटने वाला बीमारी होता है। फिर यहाँ देखें विटामिन सी, जो कि विटामिन सी का रासायनिक नाम जो होता है एस्कॉर्बिक एसिड होता है, जिसकी कमी से एस्कॉर्बिक नामक रोग होता है। फिर यहाँ देखें विटामिन बी सिक्स, जो कि विटामिन बी सिक्स जो होता है इसका रासायनिक नाम पैराडॉक्सिन होता है, जिसकी कमी से डेमोट्राइटिस रोग होता है। तो ये चारों आप लोग याद रखिएगा, विटामिन के कमी से और उसके रासायनिक नाम जो होता है आप लोग याद रखिएगा, इससे एक क्वेश्चन फिक्स रहता है, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कंप्यूटर हार्डवेयर जो सिलिका का बना होता है आंकड़ों की बहुत अधिक मात्रा को भंडार में रख सकता है, यह कहलाता है। तो यह जो कहा जाता है वह चिप कहा जाता है, इसका आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा।
आगे देखते हैं जो कि she is dash soup to see if it need more salt, तो इसका जो सही जो आंसर हो जाएगा वह टेस्टिंग हो जाएगा, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं she went dash park dash walk, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से कौन बुद्ध के जीवन काल में ही संघ प्रमुख होना चाहता था? तो यह जो प्रमुख जो होना चाहता था वह देवदत्त, इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि देवदत्त जो थे बुद्ध के चचेरे भाई थे। आगे देखते हैं, दिया गया कि बौद्धिक जो है बौद्धिक नदी कुंभा का स्थान कहाँ निर्धारित होना चाहिए? तो ये बौद्धिक नदी कुंभा का स्थान जो निर्धारित जो होना चाहिए वह ऋग्वेद में इसकी चर्चा जो मिलता है तो यह अफगानिस्तान में यह निर्धारित होना चाहिए। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो दिया है अनवार ए सुहौली नामक ग्रंथ जो है निम्नलिखित में से किसका अनुवाद है? तो अनवार ए सुहौली नामक ग्रंथ जो है इसका अनुवाद, यह अनुवाद जो है पंचतंत्र का अनुवाद है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि यह किसके काल में ये इसका अनुवाद किया गया था? तो यह जो किया गया था अकबर के शासन काल में अब्दुल फजल ने संस्कृत के ग्रंथ पंचतंत्र जो था इसके फारसी में अनुवाद किए थे। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा और अनुवाद करके उसका नाम जो है अनवार ए सुहौली नामक ग्रंथ रखे थे। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया अलाउद्दीन खिलजी के निम्न सेना अध्यक्षों में से कौन सा तुगलक वंश के प्रथम सुल्तान बने? तो यह प्रथम सुल्तान जो बने थे गाजी मलिक बने थे। यह कब बने थे? तो ये 8 सितंबर 1320 ईस्वी को बने थे। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया वह कौन सेना नायक था जिसे बीजापुर के सुल्तान के सोलह सौ उनसठ में शिवाजी की हत्या करने के लिए भेजा गया था? यह जो भेजा गया था मलिक कफूर को। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया ब उपसर्ग से बना शब्द कौन सा है? तो यह जो उपसर्ग से बना जो है बदौलत हो जाएगा। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया एलोरा गुफा का निर्माण कराया गया था। तो यह एलोरा गुफा जो है इसका निर्माण जो है वो राष्ट्रकूटों के द्वारा किया गया था। इसका जो आंसर जो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि एलोरा गुफा कहाँ पे स्थित है? तो यह जो है महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सा है? तो सर्वाधिक वर्णित नदी जो है वह सिंधु है। इसका जो आंसर जो जगह ए नंबर हो जाएगा। वही सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? तो सबसे महत्वपूर्ण नदी जो है वो भी सिंधु नदी है। वही क्वेश्चन ये भी पूछ देगा कि इसमें सबसे पवित्र नदी कौन सी थी? सबसे पवित्र नदी जो थी वह सरस्वती नदी थी। इसका जो आंसर जो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया रामानुज के अनुयायियों को कहा जाता था, तो इनके अनुयायियों को वैष्णव कहा जाता था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि आदि शंकर जो बाद में शंकराचार्य बने उनका जन्म कहाँ पे हुआ था? तो इनका जन्म जो बना हुआ था वह केरल में, जो कि यह किस संप्रदाय को मानने वाले थे? यह जो थे अद्वैतवाद दार्शनिक मत के प्रवर्तक थे। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर था। तो ये सिंधु घाटी सभ्यता जो है इसके पतन नगर जो है लोथल था। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा, जो कि लोथल कहाँ पे स्थित है? तो लोथल जो है गुजरात में भोगवा नदी के किनारे स्थित है।
आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने खंभात में तोड़ी गई मस्जिद के पुनर्निर्माण के लिए आर्थिक सहायता प्रदान किए थे? तो यह आर्थिक सहायता जो प्रदान किए थे गुजरात के चालुक्य वंशी जो थे वह जय सिंह सिद्धराज द्वारा किया गया था। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, यह निम्नलिखित में से किसे एक नए संवत चलाने का यश प्राप्त है? तो यह नया संवत जो चलाए थे इसमें पहला दिया गया धर्मपाल तथा अगला दे देवपाल तथा अगला दे विजय सेन तथा अगला दे लक्ष्मण सेन। तो यह पाल वंश के बाद सेन वंश के शासकों ने बंगाल में शासन संचालित किए थे, जो कि उसी में यह लक्ष्मण सेन जो थे नया संवत जारी किए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, यह निम्नलिखित में से किसने सोमपुर महाविहार का निर्माण कराया था? तो यह जो निर्माण जो कराया गया था धर्मपाल के द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? तो यह वर्तनी अशुद्ध जो देख लेते हैं किसका है, तो इसमें अनाधिकार जो यह डी नंबर में लिखा गया है यह अशुद्ध लिखा गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से कौन सा सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है? तो सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र देख लेते हैं सितार जो कि नहीं है, अगला है तबला तथा अगला है सरोद तथा अगला वीणा दिया गया। तो वीणा जो है सबसे पुराना है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, क्योंकि इसका वर्णन जो है समुद्रगुप्त के सिक्के पर भी चित्रण मिलता है, इस वजह से यह सबसे पुराना है। आगे देख लेते हैं, दिया निम्नलिखित में से किसने सांप्रदायिक अधिनिर्णय घोषित किया था? यह सांप्रदायिक अधिनिर्णय जो घोषित किया गया था यह द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ था उसमें किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा रैमजे मैकडोनाल्ड है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, ब्रह्म समाज का सिद्धांत आधारित है। तो ब्रह्म समाज की सिद्धांत जो आधारित जो है वह एक देववाद पर निर्धारित है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि इसकी स्थापना किसके द्वारा किया गया था? तो ब्रह्म समाज की स्थापना जो है राजा राम मोहन राय के द्वारा, जो कि 20 अगस्त 1828 ईस्वी को यह कोलकाता में स्थापना किया गया था। आगे देखते हैं, दिया है जतीन दास किस आरोप में बंदी बनाए गए थे? तो यह जतीन दास जो बने थे आरोपी वो लाहौर षड्यंत्र में बने थे। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, निम्न में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी वकालत छोड़ दिए थे? तो यह असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी वकालत छोड़ने वाले जो थे वह चितरंजन दास थे। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन देखा, भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के 1905 के बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता कौन किया था? तो यह 1905 के जो बनारस अधिवेशन जो हुआ था इसकी अध्यक्षता जो किया गया था वह गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि यहाँ देखा सुरेंद्र नाथ बनर्जी, जो कि सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो थे वो पूना जो ग्यारहवा जो कांग्रेस का अधिवेशन अठारह सौ पंचानवे में हुआ था पूना में, उसकी अध्यक्षता किए थे। तथा यहाँ देख फिरोज शाह मेहता, जो कि फिरोज शाह मेहता जो थे वह छठा कांग्रेस का अधिवेशन जो 1890 में कोलकाता में होता उसकी अध्यक्षता किए थे। तथा यहाँ देख दीनशा वाचा, जो कि दीनशा वाचा जो थे वह सत्रहवां कांग्रेस का अधिवेशन 1901 में कोलकाता में हुआ था उसकी अध्यक्षता किए थे। आगे देखते हैं, यह अखिल भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? तो अखिल भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष जो बनी थी वह एनी बेसेंट बनी थी। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि भारतीय राष्ट्र कांग्रेस के तैंतीसवां अधिवेशन जो 1917 ईस्वी में हुआ था, जो कलकत्ता में आयोजित किया गया था, इसकी अध्यक्षता जो है श्रीमती एनी बेसेंट के द्वारा किया गया था, जो कि यह कांग्रेस के अधिवेशन करने वाले प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी। वही सरोजिनी नायडू जो थी यह भारत की वह पहली महिला थी जो कि कांग्रेस के पहली महिला भारतीय अध्यक्ष बनी थी, जो कि इसका जो एन जो कि यह कब की थी, तो यह जो किए थे 1925 के कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। इसका जो आंसर जो जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, यह पागलपंथी विद्रोह वस्तुतः एक विद्रोह था। तो यह पागलपंथी विद्रोह जो वस्तुतः जो था यह कोलियों का था। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन फराजी विद्रोह के नेता थे? तो यह फराजी विद्रोह जो हुआ था इसके नेता जो थे वह दद्दू मियाँ थे। इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान गडकरी विद्रोह का केंद्र था? तो यह गडकरी विद्रोह का केंद्र जो था यह मुख्य रूप से कोल्हापुर था, जो कि यह कोल्हापुर कहाँ पे स्थित है? तो यह जो है महाराष्ट्र में। जो कि यह कब हुआ था विद्रोह? तो यह जो हुआ था अठारह सौ चौवालीस में हुआ था। आगे देखते हैं, कोकिला का पर्यायवाची शब्द क्या हो जाएगा? तो कोकिला का पर्यायवाची जो जाएगा बसंत दूत हो जाएगा। इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, जो कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों द्वारा अंतर्राज्यीय व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता नियमित की गई थी? तो यह जो नियमित जो किया गया था, पहला देख लेते हैं जो कि दिया गया कि अनुच्छेद उन्नीस एक डी ई में, जो कि सही है। अगला देखिए अनुच्छेद 301 जो कि ये भी सही है, तथा अगला देखिए अनुच्छेद 307 जो कि ये भी सही है। तो उपयुक्त सभी द्वारा सम्मिलित रूप से किया गया। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि आगे क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि दिया गया निम्नलिखित में से किसने भारतीय सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार निगमय करने हेतु सम, समक्ष किया है? तो यह देख लेते हैं यह कौन किया है। तो यह जो किया गया इसका जो सही जो हो जाएगा पहला दिया गया भारतीय संविधान की प्रस्तावना प्रयुक्त समवाद समाजवादी शब्द जो कि सही दिया गया, तथा अगला दिया ए को संविधान के अनुच्छेद चौदह के साथ मिलाकर पढ़ना जो कि सही दिया गया, तथा ए को संविधान के अनुच्छेद सोलह के साथ मिलाकर पढ़ना जो कि ये भी सही है, तथा ए बी सी सभी को मिलाकर पढ़ना जो कि इसका जो सही जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देख लेते हैं तिरालीस नंबर दिया निम्नलिखित में से कौन संधि का प्रकार नहीं है? तो देख लेते हैं इसमें संधि का कौन सा प्रकार नहीं है। तो देख लेते हैं पहले देखा स्वर संधि जो कि सही है, अगला व्यंजन संधि जो कि सही है, अगला है विसर्ग संधि जो कि ये भी सही है, तथा अगला देखा अनुस्वर संधि जो कि अनुस्वर संधि जो होता है यह संधि का प्रकार नहीं है।
इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, जो कि संधि से रिलेटेड एक वीडियो ऑलरेडी हम अपने यूट्यूब चैनल पर डाले हुए हैं, जो कि आप उसे जरूर देख लीजिए, क्योंकि हिंदी में क्वेश्चन जो है संधि और समास से जो क्वेश्चन आता है उसमें कॉन्सेप्ट प्लस क्वेश्चन दोनों दिया गया है, तो वहां से आपका यह क्लियर हो जाएगा। तो इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, दिया भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन विधायन सत्ता पर पूर्ण नियंत्रण लगाता है? तो यह पूर्ण नियंत्रण जो लगाता है वो अनुच्छेद चौदह, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, कोई भी संविधान संशोधन कानून भारतीय सर्वोच्च न्यायालय द्वारा असंवैधानिक घोषित किया जा सकता है यदि वह हो, तो यह जो हो जाएगा इसका जो हो जाएगा विधि के समक्ष समानता के अधिकार को भाग तीन से हटाकर संविधान में अन्यंत्र कहीं रखता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद तेरह का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में संविधान की सर्वोच्चता सुनिश्चित करता है? तो यह जो सुनिश्चित जो किया जाता है मौलिक अधिकार में, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। क्योंकि भारतीय संविधान का अनुच्छेद तेरह जो है मूल अधिकारों से असंगत या उसके अल्पीकरण करने वाली विधियों का उल्लेख करता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से कौन भारतीय मुद्रा व्यापार का अंग नहीं है? देख लेते हैं इसमें मुद्रा व्यापार का अंग इसमें कौन सा नहीं है। तो पहला देखा I D B I जो कि है, अगला आई सी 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 आई जो कि है, अगला मुद्रा व्यापार सहयोग निधि जो कि यह जो है वह नहीं है, तो इसमें नहीं वाला बताना है, इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया हिंदी साहित्य का नौवां रस कौन सा होता है? तो हिंदी साहित्य का नौवां रस जो होता है वह शांत होता है, इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया गया कि दो ग्रह जिनके उपग्रह नहीं है वह कौन से हैं? तो बताना है कि वे ग्रह कौन से हैं जिनका अपना उपग्रह नहीं है, तो यह जो है बुध और शुक्र जो है ग्रह उसके अपने उपग्रह नहीं है, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया कौन सी जल संयोजी यूरोप के अफ्रीका से पृथक करता है? तो यह यूरोप को अफ्रीका से पृथक जो करता है यह जिब्राल्टर जल संधि करता है, इसका जो आंसर जो जाएगा वो बी नंबर हो जाएगा। जो कि जिब्राल्टर जो होता है यह किसको किसको जोड़ता है? तो यह भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर को जोड़ता है, जबकि यह स्पेन और मोरक्को को अलग करता है। वही यहाँ देखो बॉस्पोरस, जो कि बॉस्पोरस जो होता है वो काला सागर और मरमरा सागर को जोड़ता है, जबकि यह कहाँ पे स्थित है? तो यह तुर्की में स्थित है। फिर यहाँ देखो डोवर, जो कि डोवर जो है वह इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को जोड़ता है, जबकि इंग्लैंड और फ्रांस को अलग करता है। फिर यहाँ देखो बेरिंग, जो कि बेरिंग जो है वह बेरिंग सागर और चुक्की सागर को जोड़ता है, जो कि अलास्का और रूस के पास स्थित है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है सरदार सरोवर योजना से लाभान्वित होने वाले राज्य कौन सा है? तो यह जो हो जाएगा इसका सही आंसर गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा।
आगे देखते हैं क्वेश्चन देगा निम्नलिखित युगों में से किसका सुमेल नहीं है, मतलब इसमें कौन सा गलत दिया गया है। तो देख लेते हैं, पहला देखो ओरोविले जो कि यह पांडिचेरी जो कि सही दिया गया है, तथा अगला है बैकानूर पाकिस्तान जो कि यह जो दिया है गलत दिया गया है, जो, जो कि यह बैकानूर जो है वह यूक्रेन में स्थित है न कि पाकिस्तान में, इस वजह से यह गलत दिया गया है। तथा अगला दिया बाडुंग जो कि इंडोनेशिया जो कि सही है। अगला दिया बट्टी कालोआ जो कि श्रीलंका जो कि ये भी सही है। तो इसमें इसका आंसर गलत बताना था तो इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि नारियल शब्द का तत्सम रूप निम्नलिखित में से कौन सा हो जाएगा। तो नारियल शब्द जो है इसका तत्सम रूप जो हो जाएगा यह नारिकेल हो जाएगा, इसका आंसर ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि चौवन नंबर जो है इसका सोल्यूशन आपको पीडीएफ में दे जाएगा, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया निम्नलिखित नगरों में से कौन कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर स्थित है, मतलब कर्क रेखा से पास में इसमें कौन सा स्थित है। तो सबसे पहले तो जान लेते हैं कर्क रेखा जो है भारत में कहाँ से गुजरता है। अगर ये भारत है तो भारत के बीचों बीच से जो रेखा गुजरती है वह कर्क रेखा होता है। जो कि यह कर्क रेखा जो है कितने राज्यों से, तो यह आठ राज्यों से गुजरता है, जो कि कौन कौन सा राज्य है, तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम है। जो कि ये आठों राज्य आप लोग क्रम से याद रखिएगा ताकि उसमें कभी कंफ्यूजन ना हो पाए। तो इसमें देख लेते हैं कौन से उसके पास में, तो दिया गया कि अगरतला, तथा अगला दे गांधीनगर, तथा अगला दे उज्जैन, तथा अगला दे जबलपुर। तो इसमें पास जो हो जाएगा जबलपुर हो जाएगा, इसका आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि छप्पन नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है, दिया गया है कि निम्नलिखित निम्नांकित कोयला क्षेत्रों में से किसके कोयला भंडार सर्वाधिक है। तो यह कोयला भंडार सर्वाधिक जो है वह झरिया में है, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, यहाँ बताना कौन सा गलत दिया गया है। तो देख लेते हैं, पहले कोटा चंबल नदी के किनारे जो कि सही है। अगला है भुवनेश्वर महानदी, जो कि यह भी जो दिया गया भुवनेश्वर जो है महानदी के किनारे नहीं स्थित है, जो कि महानदी के तट पर स्थित कटक शहर स्थित है, जो कि भुवनेश्वर जो है वह नहीं है, तो इस वजह से यह गलत दिया गया है। जो कि भुवनेश्वर जो है वह उड़ीसा में स्थित, जो कि जबलपुर दिया गया नर्मदा जो कि सही है। अगला है सूरत जो कि ताप्ती जो कि यह भी सही है, तो इसमें गलत वाला बताना था, इसका आंसर जो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया गया कि इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल कहाँ पे स्थित है। तो इंदिरा गांधी नहर जो है इसका उद्गम स्थल जो है वह हरिके बैराज है, इसका जो आंसर जो जाएगा वह सी नंबर हो जाएगा। जो कि यह इंदिरा नहर का उद्गम स्थल जो है सतलज नदी और ब्यास नदी के संगम पर स्थित हरिके बैराज जो है वहां पे है, इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है बृहद ज्वार आता है, तो यह बृहद ज्वार जो आता है वह जब सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में जो होता है तब आता है, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं साठ नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। तथा आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि एक डच पर्यटक जिसने जहांगीर के शासनकाल का मूल्यवान विवरण दिया है वह कौन थे। तो यह जो थे वह फ्रांसीसी को पेलसर्ट थे, इसका जो आंसर हो जाएगा सी न, ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि मुगल चित्रकला के आधारशिला रखी थी, तो यह मुगल कौन थे जिन्हें चित्रकला का आधारशिला रखे थे, यह जो रखे थे हुमायूं ने, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, मतलब इसमें कौन सा गलत दिया गया है। तो देख लेते हैं, पहला दिया गया हेक्टर मुनरो बक्सर का युद्ध, जो कि यह बक्सर का युद्ध कब हुआ था? यह 22 अक्टूबर सत्रह में हुआ था, जिसके सेनापति जो थे हेक्टर मुनरो थे, जो कि यह सही दिया गया है। अगला दे लॉर्ड हेस्टिंग, जो कि एंग्ल नेपाल युद्ध, जो कि एंग्ल नेपाल युद्ध जो हुआ था लॉर्ड हेस्टिंग के काल में ही हुआ था, इसका सही है। तथा अगला लॉर्ड वेलेजली चतुर्थ, जो कि आंग्ल मैसूर युद्ध, जो कि ये भी सही है। तथा अगला दे लॉर्ड कॉर्नवालिस मराठा युद्ध, जो कि यह मराठा युद्ध जो हुआ था लॉर्ड हेस्टिंग के काल में हुआ था, न कि कॉर्नवालिस के काल में, इस वजह से ये गलत दिया गया। तो इसका जो आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा, तो डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से किसने महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना किए थे? तो यह महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की स्थापना जो है आत्माराम पांडुरंग ने किए थे अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। डेट आप लोग याद रखिएगा क्योंकि यह डेट एक बार पूछा गया, अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में यह स्थापना किए थे। आगे देखते हैं जो दिया है इंडिपेंडेंट लीग की स्थापना किए थे, तो इंडिपेंडेंट लीग की स्थापना जो किया गया था वह रास बिहारी बोस ने किए थे। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, भारतीय राष्ट्र आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोट के सहयोग से सही उत्तर चूज कीजिए। तो देख लेते हैं, दिया है कि महात्मा गांधी की दांडी यात्रा, जो कि महात्मा गांधी की दांडी यात्रा जो प्रारंभ जो हुआ था यह 12 मार्च 1930 को हुआ था। तथा आगे देख लेते हैं, दिया है पूना समझौता, जो कि यह पूना समझौता जो हुआ था वह 26 सितंबर 1932 को हुआ था। फिर अगला देश सांप्रदायिक निर्णय, जो कि सांप्रदायिक निर्णय जो था यह 18 अगस्त 1932 को हुआ था। वही यहाँ देख गांधी इरविन समझौता, जो कि गांधी इरविन समझौता जो था यह 5 मार्च 1931 को हुआ था। जो कि यह जो जगह इसमें सबसे पहले जो इसका जो दिया गया है यह हो जाएगा महात्मा गांधी की दांडी यात्रा जो था यह 1930 में ही हुआ था। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे देख लेते हैं, दिया है कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन संगठन की स्थापना की गई थी। तो यह हिंदुस्तान रिपब्लिकन संगठन की स्थापना जो किया गया था वह कानपुर में। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। जो कि यह कब किया गया था, तो यह जो किया गया था 1924 ईस्वी में सचिंद्र सन्याल ने किए थे। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा एक स्थान भारतीय मानक समय यमुनोत्तर के सबसे नजदीक स्थित है? तो सबसे नजदीक देख लेते हैं, यहाँ दिया गया बिलासपुर दिया गया है तथा अगला फैजाबाद दिया गया तथा अगला कोरापुट दिया गया तथा मिर्जापुर दिया गया। तो इसमें पास में जो स्थित जो है वह मिर्जापुर है। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया भारत सबसे बड़ा उत्पादक है। तो भारत सबसे बड़ा उत्पादक जो है दिया गया कहवा के लिए तथा गन्ना का तथा तिलहन का तथा तंबाकू का। तो इसमें सबसे बड़ा जो है गन्ना का उत्पादक है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं, सत्तर नंबर जो क्वेश्चन दिएगा, बादाम पहाड़ किस राज्य में स्थित है? तो यह बादाम पहाड़ जो स्थित जो है वह उड़ीसा राज्य में, इसका जो आंसर जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया गया निम्नलिखित में से किस राज्य की 77.7% जनता गांव में निवास करती है? तो ये गांव में निवास जो करती है वह उत्तर प्रदेश की, इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, ये समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में प्रतिस्थापित किया गया। तो यह जो किया गया राज्य के नीति के निर्देशक तत्वों के अंग में किया गया, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि तिहत्तर नंबर जो क्वेश्चन है, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जो थे वह जवाहरलाल नेहरू थे, इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया मुख्यमंत्री से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है, मतलब इसमें कौन सा गलत दिया गया है। तो देख लेते हैं, वह साधारणतः राज्यपाल द्वारा चयनित होते हैं, जो कि यह दिया गया जो कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति जो होता है राज्यपाल द्वारा ही किया जाता है, जो कि साधारणतः वैसे व्यक्ति को मुख्यमंत्री नियुक्त किया जाता है जो विधानमंडल के किसी भी सदन का सदस्य और बहुमत दल का नेता हो। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, यह भारत में संविधान की कुल संरचना जो कि बुनियादी ढांचा के सिद्धांत का स्रोत है, तो यह जो स्रोत जो है न्यायिक व्याख्या, इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि वैश्वीकरण के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है, मतलब इसमें कौन सा गलत दिया गया है। तो देख लेते हैं, पहला जो दिया गया है, इसने भारतीय उद्योगपतियों को विदेशी निवेश प्राप्त करने के लिए उत्साहित किया है, जो कि यह जो दिया गया है सही दिया गया है। तथा आगे देख लेते हैं, जो कि दिया है कि इसने शिखर के उद्योगपतियों का विदेश में बड़े प्रतिष्ठानों को खरीदने के लिए अभिप्रेरित किया है, जो कि यह भी सही दिया गया है। तथा आगे क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला ऑप्शन दिया गया है कि इसने विदेशी कंपनियों को भारतीय कंपनी को खरीदने के लिए ललायित किया है, जो कि यह भी सही दिया गया है। तथा अगला दे, इसने भारत में छोटे उद्यमियों में आस्वाद का एक बोध पैदा किया है, जो कि यह गलत दिया गया, जो कि वैश्वीकरण में भारत में छोटे उद्यमियों में अवसाद का बोध पैदा किया गया है। इसका जो आंसर जो जाएगा गलत है, इसका आंसर जो हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया स्वचालित इंजनों हेतु निम्नलिखित में से कौन सा एक हिमरोधी के तौर पर प्रयुक्त होता है? तो यह हिमरोधी के तौर पर जो प्रयोग होता है एथिलीन ग्लाइकोन होता है, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से किस एक को हास्य गैस कहा जाता है? हंसने वाला गैस या लाफिंग गैस जो है इसमें से किसे कहा जाता है? तो यह जो कहा जाता है नाइट्रस ऑक्साइड को कहा जाता है, इसका जो आंसर जाएगा सी नंबर हो जाएगा। क्योंकि ये भी क्वेश्चन पूछ जाएगा कि यह नाइट्रस ऑक्साइड जो कि लाफिंग गैस के नाम से जाना जाता है, इसका खोज किसके द्वारा किया गया था? तो इसका खोज जो है प्रीस्टले के द्वारा किया गया था। आगे देखते हैं, दिया एक बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक प्रयुक्त होता है? तो यह जो बहुलक जो प्रयुक्त होता है पॉलीकार्बोनेट्स होता है। इसका जो आंसर जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि निम्न पादपों में से किसका संग्रह अंग तना नहीं है, तो देख लेते हैं इसमें कौन सा नहीं है। तो पहला जो दिया गया है गन्ना का जो कि है, अगला अदरक जो कि ये भी है, तथा अगला है आलू जो कि ये भी है, तथा अगला दिया है शकरकंद जो कि शकरकंद जो है नहीं है। तो इसका जो आंसर जो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया मलेरिया किससे फैलता है। तो देख लेते हैं मलेरिया जो रोग होता है वह किससे फैलता है। तो पहला देखिए जीवाणु जो कि गलत है, अगला विषाणु जो कि ये भी गलत है, तथा अगला कवक जो कि ये भी गलत है। तो मलेरिया जो फैलता है वह परजीवी से फैलता है। इसका जो आंसर जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित है, मतलब इसमें कौन सा सही दिया गया है। तो देख लेते हैं, पहले देखो विटामिन बी वन जो कि बी वन को रेटिनॉल जो कि यह जो दिया गया है यह गलत दिया गया। विटामिन बी वन का रासायनिक नाम जो होता है थाइमिन होता है, जो कि इसके कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। वही यहाँ देखो विटामिन बी टू जो कि विटामिन बी टू जो है राइबोफ्लोविन कहा जाता है, जो कि यह जो दिया गया है सही दिया गया है। तथा अगला देखो विटामिन बी सिक्स जो कि विटामिन बी सिक्स नियासिन जो कि यह गलत दिया गया है, जो कि विटामिन सी बी सिक्स को पायरोडॉक्सिन कहा जाता है। वही यहाँ देखो विटामिन सी जो कि कैल्सीफेरॉल जो कि ये भी गलत दिया गया है। विटामिन सी जो होता है उसे एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है। तो इसमें सही वाला जो हो जाएगा इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, तिरासी नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं चौरासी नंबर जो कि इसका आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं पचासी नंबर जो क्वेश्चन है इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। तथा आगे देखते हैं छियासी नंबर जो कि इसका आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं सतासी नंबर जो क्वेश्चन दिया दिया गया वर्ष 2024 के लिए प्रथम सेना कमांडर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया है। तो यह जो आयोजित किया गया नई दिल्ली में, इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया है कि माइक्रोसॉफ्ट किस कंपनी के साथ मिलकर एआई सुपर कंप्यूटर स्टारगेट विकसित कर रहा है। यह जो विकसित कर रहा है ओपन एआई के साथ, इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, दिया एक अंतर्राष्ट्रीय मातृ पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस जो है यह पहली बार 22 अप्रैल 1970 को मनाया गया था, तो जब तब से यह 22 अप्रैल को मनाया जाता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, जो कि इसका 2024 का पृथ्वी दिवस का थीम क्या था, तो इसका थीम जो था प्लानेट वर्सेज प्लास्टिक, इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं जो कि क्वेश्चन दिया गया दिया गया सबसे अधिक दिन अंतरिक्ष में लगभग अठहत्तर दिन किसने रहा था, तो यह जो रहे थे ओलेग कोनोलेंको, इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन देखा पच्चीसवां काला घोड़ा काला महोत्सव 2024 कहाँ मनाया गया, तो यह जो मनाया गया मुंबई में, इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं बक्सर का युद्ध कब हुआ था, तो यह बक्सर का युद्ध जो हुआ था 22 अक्टूबर 1764 को, इसका जो आंसर जो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है केरल का कुट्टानाड या कुट्टुनाडु प्रसिद्ध है, तो यह जो प्रसिद्ध जो है वह भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र, इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं भारत का अधिकतम गेहूं उत्पादक राज्य कौन सा है, तो भारत का अधिकतम गेहूं उत्पादक राज्य जो है वह उत्तर प्रदेश, इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा।
आगे देखते हैं, दिया गया निम्नलिखित ग्रह युग्मों में से कौन बिना उपग्रह के हैं। तो देख लेते हैं इसमें कौन बिना उपग्रह का है। तो पहला जो दिया गया शुक्र और मंगल, जो कि इसके पास उपग्रह है, तथा अगला बुध और मंगल, तथा अगला है पृथ्वी और बृहस्पति, तथा अगला है बुध और शुक्र जो है जिसके पास अपना कोई उपग्रह नहीं है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है समय के साथ विसर्प लूप नदी से कट जाते हैं और अलग झील बनाते हैं जिसे क्या कहा जाता है। यह जो कहा जाता है इसे वह चाप झील कहा जाता है। इसका जो आंसर जो जाएगा वो ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया है कि यदि उपाध्यक्ष लोकसभा की अध्यक्षता कर रहे हो तो उन्हें एक अधिकार प्राप्त है कि वह, तो यह जो अधिकार देख लेते हैं इसमें क्या प्राप्त है। तो पहला देख लोकसभा के विचार विमर्श में भाग ले सकते हैं, तथा अगला देख सदस्य के रूप में सदन के समक्ष किसी प्रस्ताव पर मतदान कर सकते हैं, जो कि गलत दिया गया। तथा अगला देख मत बराबरी की अवस्था में मतदान कर सकते हैं, जब 50-50% मत हो जाता है तो वो अपना निर्णायक मत देते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया है कि यदि राष्ट्रपति का पद खाली है तो उसे कितने अवधि के अंदर भरना आवश्यक होता है। तो यह जो आवश्यक जो होता है छः माह के अंदर भरना आवश्यक होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, जो कि निन्यानवे नंबर जो क्वेश्चन दिया गया, जो कि दिया गया कि यदि किसी कारणवश राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद खाली रहता है तो राष्ट्रपति के कार्य को कौन संपादित करेगा। तो यह जो संपादित जो किया जाता है भारत के मुख्य न्यायाधीश होते हैं। इसका जो आंसर जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं, जो कि आज का आखिरी क्वेश्चन है, जो कि दिया है भारत एक गणतंत्र है इस जिसमें अंतर्निहित होता है। तो यह जो अंतर्निहित जो होता है राज्य का अध्यक्ष निर्वाचित होते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि इसका पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे Telegram चैनल WhatsApp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन है जिसे जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो डालें तो आपको Notification प्राप्त हो। और वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।